ये एनिमे जितनी ज़्यादा फनी है, उससे ज़्यादा तो अच्छी इसकी स्टोरी लाइन है। तो गाइस इमेजिन करो कि आपकी उम्र सिर्फ 16 साल है और अचानक से आपको पता चला कि आप पापा बन चुके हो और किसी नॉर्मल बेबी के नहीं, बल्कि एक डीमन बेबी के। तो आपका रिएक्शन क्या होगा? ये कहानी है 16 साल के स्टूडेंट ओगा की, जो कि अपने अग्रेशन और पावर्स से जाना जाता है पूरे हाई स्कूल में। इसलिए उसे हर बार अपना हाई स्कूल चेंज करना पड़ता है। इस नए हाई स्कूल में काफ़ी गैंग के लोग उसे परेशान कर रहे होते हैं और कहते हैं कि हमने तुम्हारे बारे में बहुत कुछ सुना है। लेकिन तभी उसकी नज़र ओगा के सर में एक जो बेबी होता है उसकी तरफ जाती है, जिसे देखकर वो लोग हंसने लगते हैं और कहते हैं कि ये तो बेबी सिटिंग करने आया है यहाँ पे। लेकिन तभी ओगा उसके मुंह पे खींच के पंच मारता है, जिसे देखकर वो गैंग का बंदा उसके हाथ से उस बच्चे को छीन लेता है, जिसका नाम bleezabub था। वो उसे जब पता चलता है कि वो ओगा के हाथ में नहीं बल्कि किसी और के हाथ में है, तो वो रोने लगता है। उसके रोने पर बहुत ज़्यादा बिजली जनरेट होती है, जिससे कि वहाँ पे खड़े सारे स्टूडेंट्स को करंट लग जाता है। इसके बाद ओगा अपने सबसे क्लोज फ्रेंड यानी कि फुरुची से वो बताता है कि वो कैसे bleezabub से मिला था। असल में वो बेबी उसका है ही नहीं, बल्कि जब लास्ट बार वो नदी के किनारे फाइट कर रहे थे कि तभी नदी से एक डेड बॉडी बहते हुए उन्हीं के नज़दीक आ रही थी, जिसे देखकर बाकी के स्टूडेंट डर के मारे उस जगह से भाग जाते हैं। लेकिन ओगा उस बंदे को पानी से बाहर निकालता है और तभी अचानक से उसकी बॉडी के दो पार्ट होते हैं और उसके अंदर से एक छोटा सा बेबी बाहर आता है, जो कि और कोई नहीं बल्कि bleezabub था। इससे पहले कि मैं उसके बारे में कुछ पूछ पाता, वो बंदा वापस से पानी के अंदर चले गया। ओगा सोचता है कि शायद से bleezabub डरा हुआ है, इसलिए वो वहाँ पे स्कैरियस फेस बनाने लगता है उसका मूड ठीक करने के लिए। बट जब वो डिमोनिक फेस बनाता है तो उससे bleezabub काफ़ी ज़्यादा इम्प्रेस होता है और तब से लेके अब तक वो ओगा की ज़िंदगी में कुंडली मार के बैठा हुआ है, यानी कि वो ओगा को एक भी सेकंड के लिए अलग नहीं होने देता। और अगर किसी ने ऐसा करा तो bleezabub रोते टाइम काफ़ी ज़्यादा बिजली के करंट मारता है, जिस पर फुरुची कहता है कि क्या बकवास कर रहे हो, मुझे तुम्हारी बात पे यकीन नहीं है। और जैसे ही वो उस बेबी को उसके हाथ से छीनता है तो उन दोनों को 440 वोल्ट का झटका लग जाता है। इसके बाद वो अगले दिन स्कूल में आते हैं गिरते पड़ते। ओगा सोचता है कि इस बच्चे का कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा। उसी तरह bleezabub जो कि स्कूल में बहुत ज़्यादा बोर हो रहा होता है, उसे बहुत ज़्यादा गुस्सा आ रही होती है, जिसे देखकर ओगा फुरुची से कहता है कि जल्द से जल्द कुछ भी खिलौना लेके आओ यहाँ पे। तो फुरुची कहता है कि आखिर इस स्कूल में मुझे खिलौना कहाँ से मिलेगा, यहाँ तो बच्चे पेन तक भी नहीं छोड़ते। लेकिन तभी फुरुची अपने बैग से पेन और कॉपी निकाल कर उसमें फेमस टीवी कैरेक्टर को ड्रॉ करता है, लेकिन लेकिन bleezabub को बिल्कुल भी समझ में नहीं आता कि आखिर उसने बनाया क्या है। तो जिस पर फुरुची उसे चुप कराने के लिए उस टेडी को देने लगता है जो कि उसने अपनी गर्लफ्रेंड के लिए खरीदा था, लेकिन bleezabub उसे भी खिड़की से बाहर फेंक देता है। इस पर फुरुची को काफी ज्यादा गुस्सा आती है। दूसरी तरफ bleezabub जो कि अब रोने लगा था, वो उसके करंट की वजह से पूरे क्लासरूम को करंट लग जाता है। इसके बाद वो गिरते पड़ते फुरुची के घर में इसी बात में डिस्कस करने के लिए जाते हैं, लेकिन फुरुची कहता है कि तुम दोनों इधर से जल्द से जल्द निकलो क्योंकि मैं डेट पे जा रहा हूँ। ओगा को एक आइडिया आता है, वो उससे पूछता है कि क्यों ना तुम bleezabub को डेट पे अपने साथ ले जाओ और अपनी गर्लफ्रेंड को उसे गिफ्ट पे दे देना, इसके बाद तो तुम तीनों की हैप्पी फैमिली बन जाएगी, जिस पर फुरुची कहता है कि बिल्कुल भी नहीं, मैं इस शैतान को अपना बच्चा कभी नहीं बना सकता। जिस पर ओगा और भी ज़्यादा परेशान हो जाता है, उसे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा होता अब वो करे तो करे क्या। गुस्से में आकर वो ब्लीजाबब को डराने के लिए डिमोनिक फेस बनाने लगता है और कहता है कि इस घर से निकल जाओ, मेरी ज़िंदगी से भी। लेकिन ब्लीजाबब को उसका ऐसा फेस बहुत अच्छा लगता है और वो और भी ज़्यादा खुश हो जाता है और ओगा से चिपक जाता है। जब वो लोग इसी बात पे बात कर रहे होते हैं कि तभी वो देखते हैं कि आसमान से एक लड़की उन्हीं के घर की तरफ आ रही है। वो लड़की जब उस जगह में पहुंचती है तो वो उन दोनों से कहती है कि मुझे नहीं लगता कि तुम शायद इस डीमन बेबी की अच्छे से केयर कर रहे हो, मैं इसकी केयर टेकर हूँ, इसलिए अब मैं इसे अपने साथ वापस ले जा रही हूँ। दूसरी तरफ ओगा कह रहा होता है कि तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई इस जगह पे आने की, आखिर तुम हो कौन? तो वो लड़की बताती है कि मैं हेल्डा हूँ और मैं यहाँ पे इस बेबी को लेके जाऊंगी। इसके बाद वो ब्लीजाबब को खींचने लगती है, लेकिन ब्लीजाबब ने तो ओगा को बहुत टाइट से पकड़ा हुआ था, जिसे देखकर ओगा कहता है कि वो भी तुम्हारे साथ नहीं आना चाहता है तो इस जगह से निकल जाओ। तो जिस पर फुरुची उसके कान में कहता है कि तुम तो हमेशा यही चाहते थे ना कि ये बच्चा तुम्हारी ज़िंदगी से चले जाए, और अगर आज वो ले जाने आई है तो तुम उसे जाने क्यों नहीं दे रहे हो। इस बात को सुनकर ओगा को याद आता है कि हाँ, वो लोग तो इस बंदे से पीछे छुड़ाना चाहते थे, इसलिए अब वो भी ब्लीजाबब को अपने से दूर करने लगता है, जिससे कि ब्लीजाबब और भी ज़्यादा परेशान हो जाता है। गुस्से में आकर वो उन तीनों को एक करंट दे देता है। ब्लीजाबब से करंट खाने के बाद वो तीनों के तीनों चुपचाप से इस बारे में डिस्कस करने के लिए बैठकर बात करने लगते हैं। वो लड़की यानी कि हेल्डा उन्हें बताती है कि लगता है कि ब्लीजाबब अपने ओगा को अपने फादर के रूप में एक्सेप्ट कर चुका है, अब उसे कोई भी तुमसे अलग नहीं कर सकता। और रही बात ब्लीजाबब की, तो उसे उसके फादर ने डीमन वर्ल्ड से ह्यूमन वर्ल्ड में इसलिए भेजा है कि वो यहाँ आकर कुछ तौर तरीके सीख सके। आने वाले टाइम पर अंडरवर्ल्ड का राजा वही बनने वाला है और वो फ्यूचर में इस दुनिया से ह्यूमैनिटी का नामो निशान मिटा देगा। जिस पर कि फुरुची और ओगा कहते हैं कि लेकिन ये तो इतना छोटा है, आखिर ये कैसे कर सकता है। हेल्डा उन्हें बताती है कि इसके पापा को टास्क दिया गया था कि ह्यूमैनिटी को इसे अर्थ से ख़त्म करना होगा, लेकिन वो अपने काम से बहुत ज़्यादा बिजी रहते हैं, इसलिए उन्होंने ये टास्क अपने बच्चे के ऊपर छोड़ दिया। लेकिन इससे पहले उनके बच्चे को अर्थ के तौर तरीके सीखने होंगे। जिस पर कि फुरुची ओगा के ऊपर हंसने लगता है और कहता है कि अब तुम इस बच्चे के पापा बन चुके हो, अच्छा हुआ इसने मुझे नहीं चुना। जिस पर कि ओगा बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है और उससे कहता है कि बस मैंने कह दिया, मैं शैतान के बच्चे को फिर नहीं पालने वाला। इस बाद वो हेल्डा से कहता है कि जाकर इसे इसे अपने बाप के पास छोड़ के आ जाओ। हेल्डा उससे कहती है कि ठीक है फिर, लेकिन उससे पहले तुम दोनों को मरना होगा। जिस पर फुरुची कहता है कि मैं क्यों, तुम दोनों की आपस की फाइट में आखिर मैं क्यों पिस रहा हूँ। जिस पर वो मेड कहती है कि तुम दोनों को इस बारे में सच पता चल चुका है, तो अब तुम दोनों को ही मरना होगा। इसके बाद वो उस बेबी को वहीं छोड़ के उस जगह से भागने लगते हैं, लेकिन फुरुची ओगा से कहता है कि अपनी पीठ में देखो, यानी कि ब्लीजाबब अभी भी उसी से चिपका हुआ था, जिसे देखकर ओगा उसे अपने आप से छुड़ाने की बहुत कोशिश करता है, लेकिन वो इस काम में फेल हो जाता है। दूसरी तरफ वो मेड जो कि उन सबसे स्पीड में काफी ज्यादा तेज होती है, वो उनके आगे जाके खड़ी हो जाती है और कहती है कि तुम मुझसे नहीं भाग सकते। और अब वो पूरे दिन भर ऐसी भागा दौड़ी कर रहे होते हैं एक दूसरे से, लेकिन एक टाइम पर हेल्डा उसके फेस पर अपनी स्वाड रख देती है और कहती है कि अब बहुत हुआ, जिससे कि ओगा का चेहरा कट जाता है और जैसे ही उसका खून ब्लीजाबब के ऊपर गिरता है तो जब आपको काफ़ी ज़्यादा गुस्सा आता है, वो रोने लगता है, जिससे कि उसके पावर्स की वजह से वहाँ पे काफ़ी बड़ा ब्लास्ट होता है और उससे करंट इतना ज़्यादा फ्लो हो रहा था जो कि आसपास की काफ़ी जगहों तक फैल रहा था। ये देखकर फुरुशी कहता है कि क्या इस ब्लास्ट में वो दोनों के दोनों मारे गए, लेकिन जैसे ही वो देखते हैं कि वो दोनों तो बिल्कुल ठीक है। ओगा उस बेबी से कहता है कि तुम्हें बात बात पे नहीं रोना चाहिए, अगर तुम ऐसे ही रोते रहोगे तो बाकी लोग तुम्हें वीक समझेंगे। इसके बाद जैसे ही वो उस जगह से जा रहा होता है, लेकिन दूसरी तरफ उसके ब्लास्ट की वजह से वो टावर कमजोर हो चुका था और अब वो ब्लीज़ाबब के ऊपर गिरने ही वाला था। ये देखकर ओगा उसे बचाने के लिए जैसे ही उस जगह में पहुंचता, इससे पहले कि वो टावर उन दोनों के ऊपर गिरता, ब्लीज़ाबब की पावर के वजह से वो अपने आप को और ओगा को भी बचा लेता है अपने डिमोनिक पावर से। इसके बाद हम ओगा को देखते हैं जो कि लगभग दो दिन बाद अपनी नींद से उठता है। उसे लग रहा होता है कि शायद ये सब कुछ एक सपना था। यहाँ वो एक लंबी सी सांस लेता है। जैसे वो पीछे मुड़ता है तो वो देखता है कि हेल्डा और उसके हाथों में ब्लीज़ाबब है। वो उससे गुड मॉर्निंग कहते हैं, जिसे देखकर ओगा बहुत ज़्यादा हैरान होता है और चिल्लाने लगता है कि तुम दोनों, यानी कि ये सब कुछ सच है। जिस पर हेल्डा कहती है कि हाँ, और आज के बाद हम दोनों को इस बेबी की अच्छे से केयर करनी होगी। के बारे में हेल्डा ने उसकी पूरी फैमिली को भी ऑलरेडी बता चुका है। अगले दिन जब ओगा अपने स्कूल से वापस आता है तो वो देखता है कि हेल्डा ने उसकी पूरी फैमिली के लिए डिनर भी तैयार करा हुआ है और इवन कि उसकी फैमिली ने भी हेल्डा को ओगा की गर्लफ्रेंड के रूप में एक्सेप्ट कर चुका है, जिस पर कि ओगा उसे अपने रूम में लेके जाता है और कहता है कि तुम और तुम्हारा वो बच्चा, तुम दोनों के दोनों अपना बोरिया बिस्तरा बांधो और अपने उस जगह में वापस चले जाओ जहाँ से तुम निकले हो। हेल्डा मना कर देती है और कहती है कि ये काम तो हो ही नहीं सकता, क्योंकि ब्लीज़ाबब ने तुम्हें ही अपने फादर के रूप में चूज कर चुका है और अगर तुम उसे जबरदस्ती या फिर अपने आप से किसी भी तरीके से अलग करने की कोशिश करोगे तो वो रोएगा और तुम्हें पता है कि रोने के बाद तो क्या होता है, और अगर वो ओगा से पंद्रह मीटर से ज़्यादा दूर होगा तो उसके बाद ओगा के ऊपर और भी ज़्यादा करंट लगेगा, जो कि पहले वाले करंट से काफ़ी होगा। अगले दिन स्कूल में कुछ स्कूल के गैंग मेंबर्स जो कि ओगा से बदला लेना चाहते थे, वो यहाँ पे ब्लीज़ाबब को पकड़ लेते हैं, क्योंकि आजकल वो ओगा के साथ जाता रहता है। अब ये देखकर ओगा उन लोगों से कहता है कि जल्दी से जल्दी उस बेबी को मेरे पास ले आओ, नहीं तो बहुत बुरा होगा। और होता भी यही है, उसके रोने पर उन सबको ही करंट लग जाता है। अगले दिन जब वो एल्डा के साथ अपने घर में आता है तो वहाँ पे वही बंदा पहुंच जाता है जिसका नाम एलिन होता है, और वो वहाँ पहुंचते ही उसकी बॉडी के अंदर से फुरुची बाहर निकलता है और वो कहता है कि मैं तुमसे मिलना चाहता था, मुझे डर था कि तुम आखिर अपनी इस डीमन फैमिली के साथ एक ही छत के नीचे कैसे रह रहे हो। तो जिस पर ओगा कहता है कि तुम कुछ ज़्यादा ही सोच रहे हो, वो बच्चा इतना भी ज़्यादा बुरा नहीं है, देखो वो कितने प्यारी तरीके से सो रहा है। जिसके जवाब में फुरुची कहता है कि ये बच्चा तब तक ही अच्छा है जब तक ये सो रहा है। दूसरी तरफ हेल्डा उसे बताती है कि क्या कोई सोच सकता है ये बड़ा होने के बाद पूरी ह्यूमैनिटी को डिस्ट्रॉय करने वाला है, जिस पर कि वो तीनों के तीनों ही हंसने लगते हैं। यहाँ ओगा एलिन से पूछता है कि आखिर उसने उसे चूज क्यों करा, जिस पर कि एलिन बताता है कि जब वो इस बेबी को ह्यूमन वर्ल्ड में डिलीवर करने के लिए आ रहा था तो उसने वहाँ पे ओगा को देखा जिसकी फाइटिंग स्किल।
को देखकर वो काफ़ी ज़्यादा इंप्रेस हुआ। इवन कि उसे तो किसी चीज़ से डर भी नहीं लगता। और वैसे भी हमें bleezabub के लिए ऐसे ही पेरेंट को ढूंढना था जो कि स्ट्रांग हो, जिससे कि वो उसकी प्रोटेक्शन कर सके और उसे अच्छे से बड़ा कर सके। जिस पर ओगा कहता है कि मुझे नहीं लगता कि bleezabub के लिए मैं सही रहूँगा, मुझे लगता है कि शायद उसे मुझसे भी ज़्यादा पावरफुल वाले बंदे को चूज़ करना चाहिए। दूसरी दुनिया में हम bleezabub के बाप को देखते हैं जहाँ पर कि वो अपने साथियों के साथ गेम खेल रहा होता है। इसका मतलब कि वो वहाँ सिर्फ अपना टाइम वेस्ट कर रहा है, उसके पास कोई भी ज़रूरी काम नहीं है। तभी एक सेवक आकर उसे बताता है कि bleezabub अपने वहाँ पे अपने पेरेंट्स को चूज़ कर चुका है अर्थ में, और अब वो उसे ओगा की फ़ोटो दिखाता है जिस पर कि उसका बाप कहता है कि चलो कम से कम मुझे उस शैतान के बच्चे से तो छुटकारा मिला। और इसके बाद वो उसे bleezabub का एक फेवरेट वाला खिलौना देता है और कहता है कि इसे अर्थ में डिलीवर करा देना। दूसरी तरफ हम ओगा को देखते हैं जो कि अगले दिन पूरी स्कूल में अपने से भी ज़्यादा पावरफुल वाले बंदे को ढूंढ रहा होता है bleezabub के लिए। दूसरी तरफ हम ओगा की क्लास का सीन देखते हैं जहाँ पे कि हम हेल्डा को देखते हैं, वहाँ पर वो bleezabub का फेवरेट वाला देने के लिए आई होती है, बट वो देखती है वहाँ पे फुरुची के अलावा तो कोई और है ही नहीं। दूसरी तरफ क्लास के स्टूडेंट्स जो कि हेल्डा को वहाँ देखकर काफ़ी ज़्यादा हैरान होते हैं कि आखिर उनके स्कूल में पहली बार कोई लड़की, अब जिस पर कि एक बंदा हेल्डा के ऊपर लाइन मारने लगता है। उसे ऐसा करता देख हेल्डा अपनी तलवार निकाल देती है और उसे इतनी ज़ोर से किक मारती है कि वो खिड़की से बाहर जाकर गिरता है। ये सब कुछ देखकर क्लास के स्टूडेंट्स काफ़ी ज़्यादा डर जाते हैं और वो क्लास से भागने लगते हैं। दूसरी तरफ ओगा जो कि बाहर गेड़िया मार रहा होता है, जब वो अपने क्लास के स्टूडेंट्स को देखता है ऐसे भागते हुए तो उसे लगता है कि शायद अब उसे वो बंदा मिल चुका है जो कि bleezabub के लिए बिल्कुल सही रहेगा। लेकिन वो तो हेल्डा होती है जो कि वहाँ bleezabub का खिलौना लौटाने आई थी। उसे खिलौना देने के बाद हम दूसरी तरफ ओगा को देखते हैं जिसने कि पूरी उम्मीद हार चुकी थी कि शायद उसे अब से ज़्यादा पावरफुल बंदा मिल ही ना पाए। तभी उसे याद आता है कि शायद हमारे स्कूल का प्रिंसिपल इस काम में कुछ मदद कर सकता है और जैसे ही वो प्रिंसिपल के पास जाते हैं तो वो देखते हैं कि प्रिंसिपल तो खुद कुछ ही दिनों का मेहमान है, यानी कि वो काफ़ी ज़्यादा बूढ़ा है और वो तो bleezabub का ख्याल बिल्कुल नहीं रख पाएगा। और अब जब वो अपनी क्लास की तरफ जा ही रहे होते हैं कि तभी अचानक से bleezabub जो कि अपने खिलौने के साथ खेल रहा होता है वो अचानक से रोने लगता है, जिसके वजह से उन सबको एक बार फिर से शौक लगता है। जिसे देखकर ओगा कहता है कि आखिर इस बंदे की परेशानी क्या है, क्या तुम मुझे बता सकती हो कि आखिर अब ये किस बात के लिए रो रहा है। जिस पर हेल्डा कहती है कि शायद इसे भूख लगी होगी, इसलिए हमें जल्द से जल्द bleezabub के लिए काउ मिल्क ढूंढना होगा। इसके बाद वो लोग स्कूल के कैंटीन में जाते हैं जहाँ पर कि वो bleezabub के लिए एक काउ मिल्क का पैकेट खरीदते हैं। लेकिन कुछ बंदे जो वहाँ लड़ाई कर रहे होते हैं उनकी वजह से bleezabub के हाथ से वो काउ मिल्क का पैकेट नीचे गिर जाता है, जिसे देखकर bleezabub और भी जोर से रोने लगता है और पूरी बिल्डिंग तबाह हो जाती है। इसके बाद हम ओका और bleezabub को नदी के किनारे देखते हैं जहाँ पर कि वो एक दूसरे से फेस टू फेस डिस्कशन करने के लिए आए होते हैं। ओगा उससे कहता है कि तुम जैसे कि डीमन के बच्चे हो तो तुम्हें हर बात पे रोना ये शोभा नहीं करता, एटलीस्ट थोड़ा बहुत तो स्ट्रांग बनो, बात बात पे रोना तो लोग तुम्हें डरपोक समझेंगे। और जब वो ये बात कर ही रहे होते हैं कि तभी हम अचानक से दो ट्विंस लड़कों को देखते हैं, जो कि ओगा से बदला लेने के चक्कर में प्लीज़ अब आपको अपने साथ ले जाते हैं। ओगा जो कि उन लोगों को मना कर रहा होता है कि रुक जाओ, नहीं तो हम सबके लिए बहुत ज़्यादा बुरा होगा। अगर प्लीज़ अब उससे फिफ्टीन मीटर की दूरी में और रहा तो करंट का फ्लो और भी ज़्यादा तेज़ी से होगा और पूरा शहर तक भी तबाह हो सकता है। लेकिन उन लोगों को तो क्या पड़ा था, उनको तो कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था। दूसरी तरफ़ वहाँ पे एलिन भी पहुँच जाता है और वो ओगा को अपनी बॉडी के अंदर रख लेता है टेलीपोर्ट होने के लिए और सीधा वो बाइक के सामने खड़ा हो जाता है, जिसके बाद उनकी बाइक का एक्सीडेंट हो जाता है, वो सीधा नीचे गिर जाता है। ओगा जो कि उन दोनों से कहता है कि तुमने गलत बंदे से पंगा ले लिया और इसके बाद वो उन्हें बहुत ज़्यादा धोता है। दूसरी तरफ़ ये सब कुछ हेल्डा दूर से देख रही होती है और वो कहती है कि मुझे नहीं लगता ओगा को किसी और फादर की ज़रूरत है। असल में वो उसके अंदर खुद ही एक अच्छा पिता बनने की सारी क्वालिटीज मौजूद है। अगले दिन का हम सीन देखते हैं जहाँ पर कि जो ओगा जब अपनी नींद से उठता है तो वो देखता है कि प्लीज़ अब उसके बगल में ही सोया हुआ है। इसके बाद वो कॉलेज के लिए निकल रहा होता है तो हेल्डा उसे बताती है कि प्लीज़ अब आपको दिन में लगभग पाँच बार भूख लगेगी तो उसको तुम्हें स्पेशल मिल्क बना कर देना होगा। जिस पर कि होगा ध्यान नहीं दे रहा होता है तो हेल्डा उससे मार के कहती है कि तुम सुन भी रहे हो मैं क्या बोल रही हूँ। इसके बाद वो दोनों स्कूल के लिए निकल जाते हैं, जहाँ हम देखते हैं कि रास्ते में प्लीज़ अब आपको भूख लग जाती है और वो बीच रोड में बैठकर उसे फ़ीड कराने लगता है और उससे कहता है कि अगर तुम्हें भूख लगती है तो मुँह से बोलो, बार बार ये करंट के झटके देना। दूसरी तरफ़ हम कुछ लेडीज़ को देखते हैं जो कि कह रही होती है कि आखिर कैसा बाप है ये, अपने बच्चे के ऊपर चिल्ला रहा है। जिस पर कि होगा पीछे मुड़ता है और उन्हें घूरने लगता है। उससे ऐसी डरावनी आंखों को देखकर वो लोग डर के मारे उस जगह से भाग जाते हैं। दूसरी तरफ़ हम देखते हैं कि वो दोनों भी स्कूल के लिए निकल जाते हैं, लेकिन गलती से ओका प्लीज़ अब आपका दूध रास्ते में ही भूल जाता है। जब वो दोनों स्कूल में पहुँचते हैं तो प्लीज़ अब आपको वापस से भूख लग जाती है, लेकिन ओका देखता है कि उसके बैग पे तो दूध है ही नहीं। अब वो वहाँ पे फुरुची से कहने लगता है कि प्लीज़ जब तक मैं इसके लिए दूध ढूंढ के लाऊं तब तक इसका ध्यान रखना और इसे रोने भी मत देना। लेकिन तभी वहाँ पर एलिन भी आ जाता है। उसे देखकर ओगा कहता है कि तुम यहाँ पे क्या कर रहे हो, जिस पर कि एलिन बताता है कि आज से मैं भी प्लीज़ अब आपके नज़दीक रहूँगा और अब तो मैं तुम्हारे घर में भी रह सकता हूँ, क्योंकि मैंने तुम्हारी फैमिली को पहले ही मना चुका है कि हम दोनों के बीच में कुछ चल रहा है। जिस पर ओगा कहता है कि मतलब, तो एलिन बताता है कि मैंने तुम्हारे घर वालों से कहा है कि हम दोनों रिलेशनशिप में हैं, जिससे कि तुम्हारी फैमिली वालों को ये लगता है कि तुम गे हो, लेकिन तुम्हें चिंता करने की जरूरत नहीं है, मैं भी अच्छी वाइफ होने का पूरा ड्यूटी निभाऊंगा। प्लीज अब आपको भूख लगी है ना, तो शायद मैं कुछ मदद कर सकूं। जिस पर ओगा कहता है कि इसे बकवास कर रहा है, हमारा टाइम वेस्ट कर रहा है। इसके बाद ओगा सीधा भागते हुए स्कूल के कैंटीन में पहुंचता है, जहाँ पर कि उसे मिल्क का सिर्फ लास्ट डब्बा मिलता है, लेकिन वहाँ पे कुछ लोग पहले से ही मौजूद थे जिन्होंने कि उसे पहले ही खरीद चुका था। ओगा उनसे रिक्वेस्ट करने लगता है कि प्लीज़ मुझे ये दे दो, मुझे सबसे ज़्यादा ज़रूरत है। जिस पर कि वो लोग मना करते हैं तो एट द एंड ओगा को उन सबको डोज देना ही पड़ता है। यहाँ पर ओगा देखता है कि प्लीज़ अब अपने इतने सारे पैकेट्स पी चुके हैं, लेकिन अभी भी वो साला भूखा है। जब ओगा क्लासरूम में पहुँचता है तो वो देखता है कि वहाँ पे सिर्फ और सिर्फ उन्हीं के क्लास के बच्चे नहीं बल्कि सीनियर्स भी मौजूद है, जो कि वहाँ पर ओगा से बदला लेने के लिए आए हुए हैं, जो भी उसने कैंटीन में उसके बंदों के साथ करा था।
उनका लीडर जैकी होता है, जो कि वहाँ पे कंटिन्यूसली वही वाला मिल्क पी रहा होता है, जो कि ओगा अब आपको फ़ीड करता है और शायद इसी वजह से वो ओगा के पीछे पड़ा हुआ है।
प्लीज़
ओगा जब क्लासरूम में पहुँचता है तो उसे डर नहीं, बल्कि खुशी हो रही होती है कि फाइनली अब उसे अपने से भी ज़्यादा पावरफुल बंदा मिल चुका है, जो कि प्लीज़ अब आपका ख्याल रख सकता है। दूसरी तरफ़ जैकी का जो पार्टनर होता है, यानी कि शिरोयामा, वो कह रहा होता है कि यही वो बंदा है जिसने कि कैंटीन की आपकी सारी फेवरेट ड्रिंक्स पी गया। तो जिस पर जैकी कह रहा होता है कि अगर ये इतना ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है तो इसे तो हमारी टीम में होना चाहिए।
और ओ
अब वो से कहता है कि अगर उसने शिरोयामा के ऊपर एक भी अटैक कर दिया तो उसे हम अपनी टीम में ले लेंगे। तो जिस पर ओगा एग्री हो जाता है और वो उसे एक खींच की लात मारता है जिस पर कि शिरोयामा पहले ही उसमें नॉकआउट हो जाता है।
तो अब उस
उसके ऐसे स्किल्स को देखकर जैकी कहता है कि ठीक है, ओगा आज से हमारी टीम का मेंबर है और इसके बाद वो प्लीज़ अब सर पर हाथ पैरने लगता है और वो ओगा से कहता है कि अभी भी जितना कचरा हो रखा है क्लासरूम में उसे साफ़ करो, जिससे कि ओगा का ईगो हर्ट हो जाता है और वो किससे कहता है कि मैं तुम्हारे बाप का नौकर नहीं हूँ। और फिर वो गुस्से से उसे लात मारता है, जिस पर कि जैकी बहुत ज़्यादा नाराज़ हो जाता है।
और
वो अपनी डिफेंस के लिए ओगा के ऊपर किक मारता है, लेकिन ओगा उसके किक को बड़ी आसानी से ब्लॉक करके उसे भी खिड़की से बाहर फेंक देता है, जिसे देखकर प्लीज़ अब अब तो बहुत ज़्यादा खुश हो रहा होता है, लेकिन ओगा जिसके हाथों से फिर से एक पावरफुल वाला बंदा छूट गया। अब वो चारों के चारों स्कूल की छत में बैठे होते हैं और सोच रहे होते हैं कि आखिर हम ब्लीजा बब के लिए नया बाप कैसे ढूंढेंगे, लेकिन ब्लीजा बाप जो कि एक बार फिर से रोने लगता है और वो पूरे दिन भर चुप ही नहीं होता, जिस पर कि वो घर भी पहुँच जाते हैं तो वो हेल्डा से पूछता है कि आखिर अब इसको क्या दिक्कत है। तो हेल्डा बताती है कि शायद ये बहुत ज़्यादा थक चुका है और अब उसे नींद आ रही है और अच्छा बाप होने के नाते उसे उसे नींद ही करानी पड़ेगी। अब उसके सुलाने पर प्लीज़ अब अब सो जाता है और यहाँ पे दूसरी तरफ़ हम ओगा को सपने में देख रहे होते हैं जो कि बीच के किनारे आराम से नदी में सो रहा होता है। उसे पता था कि शायद वो सपना देख रहा है और शायद सब अपने उसका बिस्तर गीला कर दिया है, लेकिन जब वो उठता है तो देखता है कि असल में हालात तो कुछ और ही है, प्लीज़ अब अपने गीला नहीं बल्कि उनके घर में पूरी बाढ़ ले आया।
प्लीज़ क्योंकि बिस्तर
और जब वो इस सब कुछ के बारे में हेल्डा से पूछता है तो हेल्डा बताती है कि ये प्लीज़ अब आपकी यूरिन है और ये ह्यूमैनिटी डिस्ट्रॉय करने का सबसे पहला कदम है, यानी कि हम कुछ नहीं कर सकते, क्योंकि अगर ऐसे ही चलता रहा तो दो तीन घंटे बाद प्लीज़ अब अब की वजह से पूरे शहर में बाढ़ आ जाएगी, जिसे देखकर ओका कहता है कि तुम तो ऐसे बोल रही हो जैसे कि ये किसी खुशी की बात हो, जल्दी से इसका कुछ उपाय करो। इसके बाद वो लात मार के ब्लीजब को उठाता है और कहता है कि साले देख तेरे वजह से यहाँ पे क्या हो गया। वहाँ पर फुरुची भी एलिन के साथ आ जाता है। फुरुची जो कि उससे कहता है कि है बाहर तो इतनी बारिश नहीं हो रही, लेकिन जब वो उसे बताते हैं कि असल में ये ब्लीजब की यूरिन है तो उसे देखकर फुरुची घिन के मारे उस बाढ़ के अंदर डूबने लगता है। ओगा हेल्डा से कहता है कि एटलीस्ट थोड़ी देर के लिए तो इसके लिए कुछ करो, तो जिस पर हेल्डा उसे एक तरह का पहना देती है और कहती है कि इस मैजिकल पैंट की वजह से कुछ देर के लिए इसकी सुसु दूसरी जगह शिफ्ट हो जाएगी, लेकिन हमें कुछ ना कुछ जल्द से जल्द ढूंढना ही होगा उसका उपाय, नहीं तो पूरे शहर में सुनामी आ जाएगी।
पैंट
अब इसके बाद वो टीवी में एक एडवर्टाइजमेंट देखते हैं मैनीपू को पैंट का, बताया जा रहा था कि बेबी की सुसु को ही लगभग बारह घंटे तक रोक सकता है।
जिसमें
जिसे देखकर ओगा बिना किसी देरी के सीधा मॉल की तरफ भागने लगता है फुरुची को उसका कमरा साफ करने के लिए कहकर। फुरुची जो कि उसका कमरा साफ कर रहा होता है वो हेल्डा को वहां देखकर उसके ऊपर लाइन मारने लगता है, लेकिन हेल्डा तो उसे भाव भी नहीं देती और उस जगह से ओगा के पीछे जाने लगती है कि वहाँ पे वो कर क्या रहा है। दूसरी तरफ ओगा जब मॉल में पहुंचता है तो वो देखता है कि असल में वहाँ पर जो बंदा काम कर रहा है वो उन्हीं के हाई स्कूल का है। पहले तो उसे शर्म आ रही होती है लेकिन बाद में वो उससे उससे पूछ ही लेता है। इसके बाद ओगा सबसे अच्छे वाले डायपर्स वहाँ पर खरीदने लगता है। उसी तरफ हेल्डा भी उस जगह में पहुंच जाती है और हेल्डा का पीछा करते करते फुरुची भी, और उनके वहाँ आते ही हम देखते हैं कि कुछ रॉबर्स भी उस मॉल को आकर घेर लेते हैं, उस जगह को हाईजैक कर लेते हैं। वो कहते हैं कि तुम में से कोई भी अब इस जगह से बाहर नहीं निकल सकता। वो लोग उन्हें डराने के लिए वहाँ पे सब कुछ करते हैं, यानी कि उनका लीडर वहाँ पे शूट तक करता है, लेकिन हम देखते हैं कि हेल्डा और उन सबको डर नहीं लग रहा होता है। दूसरी तरफ bleezabub जो कि उस गन को देखकर काफ़ी ज़्यादा इम्प्रेस हो चुका था, वो उस गन के जैसे ही पास आता है तो उसकी जो लोहे का पैंट टाइप का होता है उस पर वो गन अटक जाती है। अब यहाँ पर bleezabub अपने आप को उस निकाल से बाहर निकालने के लिए काफ़ी कोशिश करता है, लेकिन वो उस गन से नहीं छूट पा रहा था। अब उन्हें ऐसा करता देख ओगा को बहुत ज़्यादा गुस्सा आ रही होती है, लेकिन फुरुची उसके कान में कहता है कि ये तो तुम्हारे लिए अच्छी बात है ना, अगर वो bleezabub को अपने साथ हांगकांग ले जाएंगे तो एटलीस्ट जापान तो सेफ हो जाएगा। दूसरी तरफ bleezabub जो कि अपने आप को उस जगह से निकालने की बहुत कोशिश कर रहा होता है, गुस्से में आकर वो वहाँ पे काफी तेज करंट छोड़ने लगता है, जिस वजह से वो सब के सब लोग जल जाते हैं। अब यहाँ हेल्डा कहती है कि बस बहुत हुआ। यहाँ वो उन लोगों से कहती है कि क्या तुम अपने साथ bleezabub का ख्याल भी रख सकते हो, वो डीमन लॉर्ड है जो कि फ्यूचर में ह्यूमैनिटी को डिस्ट्रॉय करने वाला है। अगर तुम इस काम के लिए हाँ बोलते हो तो हम सही सलामत तुम्हें इस जगह से तुम्हारे इलाके यानी हांगकांग भेज देंगे। लेकिन वो लोग इससे पहले कि कुछ सोचते, ओगा को गुस्सा आती है और वो उन्हें एक पंच मारता है और bleezabub को उनके हाथों से भी ले लेता है। दूसरी तरफ bleezabub जो कि उसने पहना हुआ था उस गन की वजह से वो टूट जाता है। एट the end वो पूरा मॉल बाढ़ की वजह से डूब जाता है। अगले सुबह हम ओगा को उसके स्कूल में देखते हैं, जहाँ पर कि वो फुरुची के साथ छत में बैठ रहा होता है। वो फुरुची का टिफिन खा रहा होता है, जिसे देखकर फुरुची को काफ़ी ज़्यादा गुस्सा आ रही होती है। अब ओगा अपने हाथ में नोटिस करता है कि किसी तरह का मार्क बना हुआ है जो कि शायद पहले था ही नहीं। फिर उस जगह में अचानक से एलिन और हेल्डा भी पहुंच जाती है, जो कि वहाँ पे bleezabub का दूध लौटाने के लिए आए होते हैं। तो इसी बहाने ओगा उनसे पूछने लगता है कि क्या तुम बता सकते हो ये किस तरह का मार्क है। तो एलिन बताता है कि मेरे अकॉर्डिंग शायद से ये और bleezabub के बीच में तुम दोनों का एक कॉन्ट्रैक्ट साइन है, यानी कि आज से लेकर तुम bleezabub के एक वैसल हो। bleezabub अभी जैसे अपनी उम्र में छोटा है तो उसे अपनी ज़्यादा से ज़्यादा पावर यूज़ करने के लिए एक वैसल की ज़रूरत होगी और वो वैसल और कोई नहीं बल्कि तुम बनोगे।
यानी कि तुम जितने भी लोगों को मारोगे या फिर किल करोगे उसके पॉइंट bleezabub को मिलेंगे और उसके बाद उसकी पावर्स और भी ज़्यादा बड़ी हो जाएगी, यानी कि बाद में वो पूरी इस दुनिया को तबाह कर देगा। जिस पर ओगा कहता है कि तुम्हें ऐसा क्यों लगता है मैं ऐसा करूँगा, आज के बाद मैं किसी भी बंदे को बुली नहीं करूँगा, जिसके बाद ये कॉन्ट्रैक्ट खुद ही टूट जाएगा। जिस पर फुरुशी कहता है कि मुझे नहीं लगता तुम किसी को पीटे बिना रह पाओगे, और उसकी ऐसी बातों को सुनकर ओगा उसे खींच के पंच मारता है और मुंह बंद करने के लिए कहता है। तो एलिन कहता है कि तुमने अपना प्रॉमिस तोड़ दिया। उन सब की ऐसी हरकतों को देखकर हेल्डा सोच रही होती है कि मुझे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा। अब दूसरी तरफ हम एक बंदे को देखते हैं जो कि हेल्डा को किडनैप कराने के लिए गुंडों को पैसे दे रहा होता है, क्योंकि उन्हें लग रहा होता है कि हेल्डा शायद ओगा की वाइफ है। इस स्कूल में हम देखते हैं उन्हीं गैंग मेंबर्स को जो कि ओगा के साथ फाइट लेने के लिए आए होते हैं, लेकिन ओगा जिसने कि अपने आप से वादा करा था कि वो आज के बाद किसी भी बंदे को नहीं पीटेगा, वो वहाँ से चुपचाप भी लड़ाई करे उस जगह से चले जाता है। अब हम नदी के किनारे ओगा को bleezabub के साथ देखते हैं, जहां वो bleezabub को समझा रहा होता है कि तुम्हें बात बात पे नहीं रोना चाहिए, तुम्हें पता भी है तुम्हारे थोड़े से रोने की वजह से आसपास के लोगों को कितनी ज़्यादा तकलीफ होती है। तभी वहाँ पर वो गुंडे भी पहुँच जाते हैं, जिन्हें देखकर ओगा bleezabub को उस जगह से लेकर भागने लगता है, क्योंकि उसने वादा करा था वो किसी को भी नहीं पीटेगा। लेकिन वो गुंडे उसके पीछे हाथ धोकर पड़े हुए थे, जिस पर कि ओगा नदी में कूद जाता है और अपने घर की तरफ चले जाता है। दूसरी तरफ उसके घर की तरफ हम हेल्डा और फुरुशी को देखते हैं जब वो दोनों रास्ते से जा रहे होते हैं कि तभी वहाँ पे वही गुंडे पहुंच जाते हैं जिन्होंने कि हेल्डा को किडनैप करने के लिए पैसे लिए हुए थे। अगले सीन में हम फुरुशी को देखते हैं जो कि बहुत ज़्यादा पिट चुका था। दूसरी तरफ वो अपने आप को एक अनजान जगह में भी देखता है और उसके बगल में हेल्डा बेहोशी की हालत में पड़ी हुई थी। फुरुशी जब ऊपर देखता है तो वो देखता है कि वही गुंडे जिन्होंने कि हेल्डा के ऊपर अपनी गन पॉइंट करके रखी है वो हेल्डा से बोल रहे होते हैं कि अभी के अभी ओगा को फ़ोन मिलाकर यहाँ पर बुलाओ। लेकिन हेल्डा बोलती है कि उसके पास किसी भी तरह का फ़ोन मौजूद नहीं है, जिस पर कि वो लोग उसकी बातों पर यकीन नहीं करते हैं और उसे शूट करने लगता है। उसकी जान बचाने के लिए फुरुशी अपना हाथ खड़ा करता है और कहता है कि मैं ओगा को फ़ोन मिलाता हूँ। तो उसी तरफ हम ओगा को देखते हैं जो कि नदी पार करके अपने घर की तरफ जा ही रहा होता है कि वो गुंडे वहाँ भी पहुँच जाते हैं उसे पकड़ने के लिए कि तभी वहाँ पर फुरुशी का कॉल उससे आता है और वो उससे बताता है कि जल्दी से जल्दी इधर आ जाओ। तो उसी तरफ हम उसी जगह में देखते हैं जहाँ पर कि उन गुंडों ने उन्हें किडनैप करके रखा हुआ था। तभी एक गुंडा अपने मालिक को बताता है कि कोई अजीब सा आदमी अभी पकड़ा गया है जासूसी करता हुआ, और वो और कोई नहीं बल्कि एलिन होता है, जिस पर फुरुशी कहता है कि तुम्हारे इतना लंबा चौड़ा होने का क्या फायदा जब तुम इतनी आसानी से इनके हाथों पकड़े गए। लगता है अब तो हमें सिर्फ ओगा ही बचा पाएगा, बट वो है कहाँ। तभी ओगा उसकी बॉडी के अंदर से टेलीपोर्ट होकर उस जगह में पहुंच जाता है, जिसे देखकर उन सबका मुंह खुला का खुला रह जाता है। इसके बाद ओगा उन सारे गुंडे को पीटने लगता है, जिसे देखकर फुरुशी कहता है कि तुमने तो वादा करा था ना तुम किसी को नहीं मारोगे, जिस पर ओगा कहता है कि लातों के भूत बातों से नहीं मानते, ये कहानी तो तुमने सुनी होगी ना। और इसके बाद वो एक एक करके उन सबको धो देता है अच्छे से। जहाँ हम देखते हैं कि अचानक से उसके गुस्से की वजह से उसकी डिमोनिक पावर्स भी एक्टिवेट हो जाती है और वो एक एक करके उन सारे गुंडों को वहीं पर हरा देता है। इसके बाद हेल्डा ओगा के पास आती है और उसके हाथ को देखती है जहाँ पर कि उसका मार्क अब और भी ज्यादा बड़ा हो चुका था। शायद उसके गुस्से और लोगों को मारने की वजह से, यानी कि उसका ये प्लान भी फेल हो गया। अब कुछ दिनों बाद का सीन हम देखते हैं जहाँ पर कि ओगा काफ़ी दिनों से घर में बैठ के सिर्फ और सिर्फ वीडियो गेम्स खेल रहा था, जिस वजह से उसका मार्क वापस से नॉर्मल हो चुका था साइज में। जब वो इस बारे में हेल्डा को बताता है तो हेल्डा को बहुत ज़्यादा गुस्सा आती है कि वो ऐसे बकवास से गेम खेल रहा है, वो भी हमारे यंग मास्टर के सामने। इसके बाद वो उसे एक डिमोनिक टाइप का खिलौना दिखाती है जो कि वो असल में ब्लीज़ाबब के लिए तैयार कर रहे थे। यहाँ दूसरी तरफ ब्लीज़ाबब जो कि सो रहा होता है, इसी मौके का फ़ायदा उठाकर वो उस खिलौने को बना रहे होते हैं, लेकिन वो खिलौना तो उन दोनों की समझ में भी नहीं आ रहा था। जैसे वो दोनों उस खिलौने के आखिरी हिस्से को जोड़ते हैं कि तभी अचानक से वहाँ पे शील्ड बन जाती है, जिस वजह से वो दोनों ही उसके अंदर कैद हो जाते हैं। हेल्डा उसे धक्का मार के उस जगह से पहले निकालने की कोशिश करती है, लेकिन तब तक लेट हो चुका था। यहाँ पर ओका जो कि उसके ऊपर बहुत चिल्ला रहा होता है, वो कहता है कि आखिर ये क्या है, हम इस जगह से बाहर कैसे निकलेंगे। जिस पर हेल्डा कहती है कि शायद से ये कीड़े मकोड़े पकड़ने वाला केज है। इसके बाद वो उस बुक में यानी कि मैनुअल में पढ़ने लगती है, उसमें लिखा था कि इस केज से किसी भी तरह का मॉन्स्टर नहीं भाग सकता और इसे खोलने की चाबी सिर्फ और सिर्फ बाहर पड़े एक खिलौने में है और अगर उस खिलौने को नहीं जोड़ा जाएगा तो ये शील्ड कभी भी नहीं निकलेगी। देखकर ओगा और भी ज़्यादा डिप्रेशन में आ जाता है, वो पैनिक होने लगता है और कहता है कि अब हम करें तो करें क्या, क्योंकि ये शील्ड तो साउंड प्रूफ है, इसके अंदर का साउंड बाहर भी नहीं जा सकता, यानी कि अब वो प्लीज़ अब को भी नहीं उठा पाएंगे। और अब कुछ समय बाद जब प्लीज़ अब अपनी नींद से जागता है तो वो उन दोनों को उसी केज के अंदर बंद देखता है, जिसे देखकर तो उसे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा होता। तो तभी हेल्डा और ओगा उससे इशारे करके बताने लगते कि उसे ब्लॉक्स के साथ खेलना चाहिए। तो जिस पर ब्लीज़ाबब उन ब्लॉक्स के पास जाता है और वो खेलते खेलते उस ब्लॉक को बेड के नीचे फंसा देता है, जिसे देखकर तो ओगा और भी ज़्यादा परेशान हो जाता है। तभी थोड़ी देर बाद ब्लीज़ाबब एक बार फिर से कोशिश करता है और वो उस सर्कल वाले ब्लॉक को ट्रायंगल शेप में डाल रहा होता है, जिसे देखकर ओगा कहता है कि ये तो मेरी सोच से भी ज़्यादा गवा निकला, ट्रायंगल और सर्कल में अंतर भी नहीं पता।
इसे
दूसरी तरफ ब्लीज़ाबब जो कि इरिटेट हो चुका था वो उस ब्लॉक को ही तोड़ देता है।
है।
उसे तोड़ने के बाद ब्लीज़ाबब काफ़ी ज़्यादा खुश हो रहा होता है, जिस वजह से दूसरी तरफ ओगा अपना आउट ऑफ कंट्रोल हो जाता है। वो गुस्से में आकर उस केज के ऊपर खींच के पंच मारता है, जिससे कि वो केज ही टूट जाता है।
है।
उसकी डिमोनिक पावर के वजह से हेल्डा अपने मन में सोच रही होती है कि इस बार तो ब्लीज़ाबब के उसके पास नहीं था, तब भी ओगा ने अपनी डिमोनिक पावर को कैसे यूज़ कर लिया। जब वो उसके हाथ में देखती है तो वो दोनों देखते हैं कि अब उसका मार्क एक बार फिर से बड़ा हो चुका है।
में।
अब अगले दिन स्कूल में फुरुची ओगा की शक्ल देखकर कह रहा होता है कि लगता है तुमने लास्ट वीक काफ़ी ज़्यादा एंजॉय करा। तो जिस पर ओगा कहता है कि हाँ तुम्हें भी वो एंजॉय चाहिए। और जैसे वो उसे पीटने वाला होता है तो दूसरी तरफ वो देखते हैं कि प्लीज़ अब आप अपने खिलौने के बैग्स में से खिलौने बाहर फेंकने लगे कि तभी अचानक से वो एक बक्सा खोलता है, जिसकी वजह से प्लीज़ अब अब डॉक्टर बन जाता है और वो दोनों के दोनों नर्स।
है।
और वो गेम बताता है कि अगर उन दोनों ने पेशेंट्स का इलाज नहीं करा तो वो हमेशा ऐसे ही कपड़ों में रहेंगे, जिसे देखकर वो दोनों ही परेशान हो जाते हैं। लेकिन जब ओगा को ये पता चलता है कि वो इस मेडिसिन किट की मदद से कुछ भी चीज़ को ठीक कर सकता है तो उसे आइडिया आता है कि क्यों ना मैं इससे अपने इस मार्क को हटा दूँ। दूसरी तरफ उन गुंडों को पता चलता है कि ओगा और फुरुची लड़कियों के कपड़ों में घूम रहे हैं तो ये देखकर वो दोनों काफ़ी ज़्यादा हंसते हैं और उसका मजाक उड़ाते हैं। दूसरी तरफ इसी बहाने को बनाकर वो उन दोनों को पीटने के लिए निकल पड़ते हैं। दूसरी तरफ जब वो ऑफिस में पहुंचते हैं तो वो वहाँ देखते हैं कि कैसे लोग आइस की वजह से फ्रीज हो चुके हैं और ऑफिस से अजीब सी डरावनी आवाज़ें आ रही है। अब वो लोग उस जगह से भागने की कोशिश करते, इससे पहले ही ऑफिस के अंदर से कुछ चीज़ उन्हें अपनी तरफ खींचने लगते हैं। अब एंड में हम देखते हैं कि वो और कोई नहीं बल्कि ओगा फुरुची और ब्लीज़ाबब होता है। ब्लीज़ाबब जो कि डॉक्टर बन के उन सबका इलाज कर रहा होता है। उन्होंने उन लोगों के ऊपर सारे एक्सपेरिमेंट्स कर चुके थे जिनकी वजह से उनकी हालत बिल्कुल ख़राब हो चुकी थी, लेकिन अभी भी उन्हें वापस से इन सारी चीज़ों को ठीक करने का इलाज नहीं मिला था। कि तभी उनकी नज़र ब्लेज़ब के सर में एक लाइट होती है उसके ऊपर जाती है और जैसे ही वो उसे ऑन करते हैं तो सारी चीज़ें वापस से नॉर्मल हो जाती है। ओगा देखता है कि उसके हाथ का मार्क भी जा चुका है बिल्कुल सही तरीके से, लेकिन वो गुंडे होश में आने के बाद ओगा के साथ फाइट करने लगता है, तो जिस पर ओगा भी गुस्से में आकर उन सबको अच्छे से धो देता है। यानी कि एक बार फिर से उन दोनों को कॉन्ट्रैक्ट ठीक हो गया, उसके हाथ में भी वो मार्क वापस आ जाता है उन लोगों को पीटने की वजह से। घर में आने के बाद हेल्डा जब उसके मार्क को नोटिस करती है तो वो ओगा से कहती है कि लगता है तुम अपनी अच्छे पेरेंट होने की ड्यूटी निभा रहे हो। तो उसी तरफ स्कूल में हम उन्हीं गुंडों को देखते हैं जो कि हॉस्पिटल में एडमिट हुए होते हैं और दूसरी तरफ वो लोग भी वहाँ पर पहुँच जाते हैं। वो लोग आपस में डिस्कस कर रहे होते हैं, जहाँ बातचीत के बीच में वो एक लड़की के बारे में जिक्र करते हैं जिसका नाम इशियामा था। इवन की सारे स्कूल्स की लड़कियाँ उससे डरती है और वो इतनी ज़्यादा पावरफुल है कि कोई लड़का भी उसके साथ फाइट नहीं करता। और कुछ ही दिनों में वो हमारे हाई स्कूल में भी ट्रांसफ़र होने वाली है। अब दूसरी तरफ हम ओगा के घर का सीन देखते हैं जहाँ पर कि जब वो सबके सब डिनर कर रहे होते हैं तो जो ओगा के फादर होते हैं वो ब्लीज़ाबब को खुश करने के लिए खिला रहे होते हैं, लेकिन ब्लीज़ाबब तो बिल्कुल भी इंटरेस्टेड नहीं होता, जिस पर कि ओगा की मदर उनसे कहने लगती है कि मुझे लगता है ब्लीज़ाबब को अपने ही साथ के उम्र के वाले बच्चों के साथ खेलना चाहिए। और अब वो ओगा से कहती है कि तुम बाकी बच्चों के साथ इसे इंट्रोड्यूस क्यों नहीं कराते हो, शायद इसे भी एक नई मॉम और बच्चों की ज़रूरत है। लेकिन ओगा को तो ये सब कुछ बकवास लग रहा होता है। दूसरी तरफ हम अगले दिन ओगा को फुरुची के साथ पार्क में देखते हैं जहाँ पे कि वो बाकी बच्चों के साथ मिलाने के लिए ब्लीज़ाबब को लाया होता है। और जब वो सारी बातों के बारे में फुरुची को बताता है तो फुरुची कहता है कि अगर एक बार तुम्हारी शादी हो गई तो इसके बाद ब्लीज़ाबब और ओगा मुझे कभी भी परेशान नहीं करेंगे। और यही सारी चीज़ों को सोचकर वो मन ही मन खुश हो रहा होता है। पार्क में ब्लीज़ाबब आगे की तरफ इशारा कर रहा होता है तो ओगा देखता है कि एक फादर अपने बच्चे को आसमान में उठाकर उसे कैच कर रहा है, जिसे देखकर ब्लीज़ाबब से कहने लगता है कि मुझे भी ऐसा ही करो। तो जिस पर ओगा उसे काफ़ी दूर तक फेंक देता है और उसके नीचे गिरने से पहले वो उसे पकड़ने के लिए भागने लगता है। दूसरी तरफ हम पार्क में कुछ औरतों को देखते हैं जो कि आपस में बातें कर रहे होते हैं। तुमने एक लड़के के बारे में सुना है कि वो एक बच्चे का ख्याल रख रहा है, आखिर वो किस तरह का पाप है?
आज तक उसने उसे चड्डी तक भी नहीं पहनाई, कब से नंगा ही घूमता रहता है। ऐसे लापरवाह पेरेंट्स का भी क्या फ़ायदा। तभी वो एक सत्रह साल की लड़की को नोटिस करते हैं जिसका नाम आईचैन होता है। वो उस जगह से एक बच्चे के साथ जा रही होती है तो वो लड़कियां अपने आपस में बात करने लगती है कि तुम जानती हो आखिर अभी इसकी उम्र ही क्या है, ये लगभग सत्रह साल की और एक सिंगल मदर है। इससे पहले कि वो उसके बारे में बुरा सुरा बोलती है, आईचैन पीछे मुड़कर उन्हें जवाब देने वाली होती है कि तभी अचानक से उसके पीछे से कोई भागते हुए आगे की तरफ जाता है, जिसे देखकर वो भी हैरान हो जाती है क्योंकि वो और कोई नहीं बल्कि ओगा होता है जो कि bleezabub को कैच करने के लिए भाग रहा होता है। सही टाइमिंग में वो उसे कैच भी कर लेता है। दूसरी तरफ वही औरतें ओगा और उस बच्चे को देखकर पहचान लेती कि ये तो वही दोनों है। अब जिस पर ओगा उनको हाय बोलता है, लेकिन उसकी क्रीपी की स्माइल की वजह से वो पेरेंट्स और उसके बच्चे सबके सब डर के मारे उस जगह से भाग जाते हैं। इसके बाद ओगा आईचैन को हाय बोलता है और वो दोनों साथ में बैठकर बात करते हैं, जहाँ पर ओगा उसके सामने एक तरह की शर्त रखता है, यानी कि वो उसे bleezabub की मॉम बनने के लिए बोल रहा होता है। जिस पर आईचैन कहती है कि मैं तो तुमसे पहली बार मिली हूँ, आखिर अचानक से हम दोनों एक दूसरे से कॉन्ट्रैक्ट कैसे कर सकते हैं, तुम्हारे अंदर लगभग दो तीन काबिलियत तो होनी चाहिए। अब जिसके बाद ओगा उसे दिखाने लगता है कि उसे अच्छे से पता है बच्चे किस तरह का डायपर पहनते हैं और उनका ख्याल कैसे रखा जाता है। इसके बाद ओगा आईचैन का हाथ पकड़ता है और कहता है कि मुझे तुमसे एक ज़रूरी बात करनी है, जिस पर आईचैन को लगता है कि शायद से वो ओगा उसे प्रपोज करने वाला है, लेकिन असल में ओगा तो बोल रहा होता है कि पहले ये देख लेते हैं हम दोनों की बेबीज एक दूसरे से दोस्ती करना भी चाहते हैं। इसके बाद वो उन दोनों के बीच में डब्ल्यू डब्ल्यू ई रखवाता है, जहाँ पर कि bleezabub बड़ी आसानी से हार जाता है उस बच्चे से। और जैसे ही वो वहाँ पे रोने वाला होता है कि तभी वहाँ पर एलिन उसे एक खिलौना देकर वापस से उस जगह से भागने लगता है। जैसे ही ओगा उस खिलौने से bleezabub को चुप कराने के लिए रब करता है तो वो खिलौना उसी के मुंह में फट जाता है। इसके बाद वो एलिन को गालियाँ देने लगता है और कहता है कि इस कमीने को इसी तरह का खिलौना मिला था क्या इस टाइम पर। और जैसे ही वो पीछे देखता है तो वो देखता है कि वहाँ तो बच्चे मौजूद ही नहीं है। डर के मारे वो उन सबको बहुत जगह ढूंढने लगता है। तो वो उन्हें रेत के पास देखता है जहाँ पर कि वो दोनों साथ में मिलकर खेल रहे होते हैं कि तभी वहाँ पर वही लेडीज भी आ जाती है अपने साथ एक पुलिस ऑफिसर को लेकर। वो कहती है कि देखिए यही वो बंदा है जिसने कि हमारे बच्चों को अजीब से खिलौने को दिखाकर डराने की कोशिश करी। पुलिस ऑफिसर आइचन को देखता है, वो तो उसे नॉर्मल लगती है, पर जैसे ही वो ओगा के हाथ में उस टैटू को देखता है तो उसे लगता है कि शायद वो एक गैंगस्टर है, इसलिए अब वो उसे अरेस्ट करने के लिए ले जा ही रहा होता है। तो जिस पर आइचन पहले उस पुलिस ऑफिसर को समझाने की कोशिश करती है लेकिन वो नहीं समझता, इसलिए आइचन उसे इस खींच के थप्पड़ मारने वाली थी कि इससे पहला ओगा उसे थप्पड़ मार के कचड़े के डब्बे में फेंक देता है। जिस पर वो ऑफिसर कहता है कि तुम्हें तो मैं देख लूंगा। दूसरी तरफ ओगा उस जगह से चले जाता है। आइचन उसके स्किल से काफी ज्यादा इंप्रेस होती है, बट उसे सिर्फ एक ही चीज का गम हो रहा होता है कि उसने उससे उसका नाम क्यों नहीं पूछा। दूसरी तरफ हम आइचन को देखते हैं जहाँ पर कि जब वो अपने घर में पहुंचती है तो वहाँ पे काफ़ी स्टूडेंट्स उसका पहले से ही इंतजार कर रहे होते हैं। वो उससे कह रहे होते हैं कि आखिर आज आप इस कपड़ों में बाहर क्यों गई थी। हमें यहाँ पता चलता है कि आइचन और कोई नहीं बल्कि इशुयामा है, जिसके बारे में वो गैंगस्टर यानी कि उस हाई स्कूल के गुंडे आपस में बात कर रहे होते हैं। असल में इशुयामा अपने गर्ल्स ग्रुप की लीडर है। अगली सुबह हम फुरुची को देखते हैं जो कि ओगा के घर आया होता है उसे लेने के लिए। वो दोनों जब स्कूल की तरफ़ जा ही रहे होते हैं तो वो उसे बताता है कि तुमने इशुयामा के बारे में पहले कभी सुना है? वो हमारे स्कूल में स्टूडेंट है। आज तो वो हमारे स्कूल में भी आने वाली है। मैं तो अभी से एक्साइटेड हूँ। मैंने सुना है कि वो बहुत ज़्यादा खूबसूरत भी है। दूसरी तरफ़ स्कूल में सबके सब स्टूडेंट्स काफ़ी ज़्यादा इम्प्रेस हो रहे होते हैं। वो बोलते हैं कि वाकई में आखिर कोई इतना खूबसूरत कैसे हो सकता है? दूसरी तरफ़ वो लड़की और कोई नहीं, बल्कि इसुयामा थी अपने गर्ल्स के साथ। फुरुची उसे देखकर तो बिल्कुल पिघल जाता है। इसके बाद वो उससे मिलने के लिए जाने लगता है। वो उगा को भी अपने साथ खींचने लगता है, जो कि बिल्कुल भी इंटरेस्टेड नहीं था। दूसरी तरफ़ हम इशुयामा को देखते हैं, जो कि काफ़ी ज़्यादा पावरफुल थी। इवन कि कोई भी उसके साथ पंगा लेने के लिए तैयार नहीं था, क्योंकि उसकी स्किल्स इतनी ज़्यादा अच्छी थी। असल में वो स्कूल में ओगा को ही ढूँढने के लिए आई थी, क्योंकि उसे उससे बदला लेना था। जो भी मैस वो आजकल स्कूल में खड़ा कर रहा है, इतने सारे लोगों को बुली कर रहा है। तभी वहाँ पर ओगा और फुरुची भी भागते भागते पहुँच जाते हैं, जो कि असल में वहाँ पे इशियामा को देखने के लिए आए हुए थे। ओगा का नाम सुनकर जैसी आईचैन पीछे मुड़ती है तो वो ओगा के ऊपर अपनी स्वाद रख देती है और वो उसे पहचान लेती है, बट असल में ओगा उसे नहीं पहचान पाता। लेकिन उसे लग रहा होता है कि शायद ये बच्चा उसे ज़रूर पहचान लेगा। तभी वहाँ पर सारे के सारे स्कूल के स्टूडेंट्स भी पहुँच जाते हैं और वो वहाँ पे ओगा को चेयर्स करने लगता है इशियामा के साथ फाइट करने के लिए। लेकिन ओगा जो कि बिल्कुल भी मूड में नहीं होता फाइट करने के लिए, वो फाइट करने से साफ़ मना कर देता है। दूसरी तरफ़ इशियामा गुस्से में आकर उसके ऊपर एक डेडली अटैक करती है, लेकिन वो उसे बड़ी आसानी से टॉर्च कर लेता है। दूसरी तरफ़ ब्लीजा जो कि आइचन को देखकर बहुत खुश हो रहा होता है, वो उसके पास जाने की कोशिश भी कर रहा होता है और उसे ऐसी हरकतें करता देख ओगा आईचन के पास आता है और कहता है कि क्या तुम लीजाबब की मॉम बनोगी? और उसे ऐसा बोलता देख पूरा का पूरा स्कूल शांत हो जाता है। दूसरी तरफ़ आईचैन जो कि बहुत ज़्यादा नर्वस हो जाती है, उसके दोनों गाल लाल हो जाते हैं। दूसरी तरफ़ वो चिल्लाने लगती है और उस जगह से भाग जाती है। उसी ऐसी हरकतों को देखकर किसी को भी समझ में नहीं आता। अब जब आईचन अपनी क्लासरूम में बैठी होती है, तभी उसके साथ की लड़कियाँ भी पहुँचती है और कहती है कि आखिर तुम उस ओगा के बच्चे से कैसे डर के मारे भाग गई? आखिर वो ओगा ऐसे चीप ट्रिक्स को कैसे यूज़ कर सकता है तुम्हारे साथ फाइट में जीतने के लिए? लेकिन दूसरी तरफ़ आईचन जो कि बिल्कुल ख्वाबों में डूबी होती है, वो सोच रही होती है कि आखिर जो ओगा ने डील रखी थी वो इतनी ज़्यादा बुरी भी नहीं थी। उसे ऐसी हरकतें करता देख उसकी दोस्त काफ़ी ज़्यादा हैरान होती है और कहती है कि आखिर से हो क्या गया है? जब भी वो ओगा के नज़दीक जाती है तो वो अपने मकसद को कैसे भूल जाती है? हमें तो कुछ भी समझ में नहीं आ रहा। अब लगता है कि शायद हमें अपने प्लान को अंजाम देना पड़ेगा। दूसरी तरफ़ हम ग्राउंड में ओगा और फुरुची को देखते हैं। फुरुची जो कि काफ़ी ज़्यादा गुस्सा हो रहा होता है, वो कह रहा होता है कि अच्छा मतलब सारी इस दुनिया की लड़कियों को तुम ही ले जाओ जिसे भी मैं पसंद करता, पहले हेल्डा और अब तो तुमने इशियामा को भी पसंद कर लिया। दूसरी तरफ क्लासरूम में हम आईचैन और उसके दोस्तों को देखते हैं। उसकी दोस्त आईचैन से पूछती है कि क्या तुम हमें सच से बताओगे कि तुम और उस ओगा के बीच में चल क्या रहा है। तो जिस पर आईचैन पहले उसे बताने से साफ मना कर देती है, लेकिन बाद में वो बोलती है कि वो इतना ज़्यादा बुरा भी नहीं है, इवन कि जो बच्चा उसके साथ रहता है वो भी कितना ज़्यादा क्यूट है ना। लेकिन उन दोनों दोस्तों को लग रहा होता है कि शायद से उनकी लीडर पागल हो चुकी है। नीचे हम ओगा और फुरुची को देखते हैं। ओगा जो कि अपने मन में सोच रहा होता है कि शायद इतनी पावरफुल लड़की के अलावा मुझे नहीं लगता कि दुनिया में मुझे और कोई मिलेगा bleezabub के लिए। और अब वो कहता है कि मैं bleezabub को इशियामा को लौटाने के लिए कुछ भी करूंगा। तभी वहाँ पे हेल्डा भी पहुंच जाती है bleezabub का दूध लेके और वो उसे फीड करने लगती है कि तभी वहाँ पर ओगा से बदला लेने के लिए स्कूल के कुछ गैंगस्टर्स भी आ जाते हैं, जिसे कि हेल्डा अकेले ही उन सबको पीट देती है। अब लड़ाई की वजह से पूरा का पूरा स्कूल भीड़ जमा के खड़ा हो चुका था। तभी इन सारी चीज़ों को आईचैन भी देख रही होती है, लेकिन वो ओगा के साथ एक वुमेन को देखकर काफ़ी ज़्यादा हैरान होती है और वो हेल्डा के बारे में बाकी स्टूडेंट से पूछती है तो वो स्टूडेंट्स बताते हैं कि असल में वो ओगा की वाइफ है, क्योंकि स्कूल में बच्चों को तो सिर्फ यही लगता है। जिसे सुनकर आईचन काफ़ी ज़्यादा हैरान होती है और टूट जाती है। और अब थोड़ी देर बाद हेल्डा के पास आईचन की दोनों दोस्त आती है और उससे कहती है कि आईचन ने तुम्हें मिलने के लिए बुलाया है। जिम्नास्टिक की जगह पे हम उन दोनों को देखते हैं जहाँ पर कि वो एक दूसरे के आमने सामने होते हैं और एक दूसरे से लड़ने लगते हैं। वेल, ये था इसका part 1। उम्मीद है कि आपको पसंद आएगा और अगर आपको इसका part 2 भी चाहिए तो कमेंट करके ज़रूर बताना। तब तक के लिए बाय बाय।